रविंद्रनाथ ठाकुर की एक प्रसिद्ध रचना है। एक मनुष्य को रात में सपने में भगवान दिखाई दिए। भगवान ने उससे कहा, जाओ, अमुक जगह पर एक साधु रहता है, उससे मिलो। उसके पास एक हीरा है, उसे ले लो। उस व्यक्ति को लगा कि भगवान की बात सही हो सकती है। सो अगले दिन सवेरे उठकर वह उनके बताए स्थान पर पहुँचा। संयोग से साधु मिल गए। उस मनुष्य ने उन्हें सपने में भगवान के दर्शन देने और उनसे मिलकर हीरा लेने की बात बताई। साधु ने कहा, हाँ, ठीक है, जाओ, वहाँ नदी के किनारे पेड़ के नीचे हीरा पड़ा है, उसे ले लो। वह व्यक्ति वहाँ गया। उसके अचरज की सीमा न रही जब उसने देखा कि पेड़ के नीचे सचमुच बड़ा कीमती हीरा पड़ा है। उसने हीरे को उठा लिया। खुशी से उसका दिल नाचने लगा। अचानक उसके मन में एक विचार पैदा हुआ। साधु ने इसे यूँ ही क्यों डाल रखा है? ज़रूर उसके पास इस हीरे से भी मूल्यवान कोई वस्तु है, जिसकी तुलना में इस हीरे का कोई मोल नहीं। मुझे वही वस्तु प्राप्त करनी चाहिए जो हीरे से भी मूल्यवान हो। इतना सोच उसने हीरे को नदी में फेंक दिया और साधु के पास चला गया। रविंद्रनाथ टैगोर की इस रचना में बहुत बड़ी सच्चाई छिपी है। किसी के पास धन से भी कीमती कोई दूसरी वस्तु होती है तो उसे धन फीका लगता है। किसी विद्वान ने ठीक ही लिखा है, जिसके पास केवल धन है उससे बढ़कर गरीब और कोई नहीं। एक अन्य महान व्यक्ति ने कितनी बढ़िया बात कही है, मुझसे धनी कोई नहीं है, क्योंकि मैं भगवान के अतिरिक्त किसी का दास नहीं हूँ। यह जानते हुए भी कि मनुष्य के आगे धन दौलत की कोई कीमत नहीं है, आज सभी समाजों में, सभी देशों में पैसे का बोलबाला है। अमेरिका के पास अपार धन है, पर वह और धन चाहता है। इसका नतीजा यह है कि अमेरिका के बहुत से लोग रोज रात को नींद की दवा लेकर सोते हैं। उनके जीवन में सहजता नहीं है, और जिसके जीवन में उलझन है उसे नींद कहाँ से आएगी? संसार में जितने साधु, संत, महात्मा और बड़े लोग हुए हैं, उन्होंने धन से जो कीमती वस्तु है उसे पाने की चेष्टा की है। उन्होंने अपनी आत्मा को ऊँचा उठाया है, अपनी बुराइयों को दूर करने का प्रयत्न किया है और अपने सामने सदा ऊँचा उद्देश्य रखा है। सोचने की बात है कि धन दौलत में ही सब कुछ होता तो भगवान बुद्ध क्यों घर बार छोड़ते और क्यों भगवान महावीर राजपाट का त्याग करते। आज के जमाने में भी हमने गांधी जी को देखा, उन्होंने सारे आडंबर छोड़ दिए, सादगी भरा जीवन बनाया और बिताया। गांधी जी समझ गए थे कि जो आनंद सादगी की जिंदगी में है वह पैसे की जिंदगी में नहीं।
वह चाहते तो अच्छी खासी कमाई कर सकते थे, लेकिन उस हालत में वह गांधी न होते, महात्मा न कहलाते। वास्तव में उन्होंने सोना नहीं जुटाया। उन्होंने वह पारसमणि प्राप्त की जिसे छूकर सब कुछ सोना बन जाता है, लेकिन यह पारसमणि ऐसे ही नहीं मिल जाती। इसके लिए बड़ी साधना की आवश्यकता होती है। सोना तपने पर ही कंचन बनता है। ठीक यही बात आदमी के साथ भी है। हमारे धर्म ग्रंथों में कहा गया है कि इस दुनिया में सबसे दुर्लभ वस्तु मनुष्य का शरीर है। सारे प्राणियों में मनुष्य को ऊंचा माना गया है और वह इसलिए उसके पास बुद्धि है, विवेक है। संसार में जितने आविष्कार हुए हैं, सब बुद्धि के बल पर हुए हैं। आज हजारों मील की यात्रा घंटों में हो जाती है। यह सब आदमी की बुद्धि से ही संभव हुआ है। धन का खोट मनुष्य को तब मालूम होता है जब वह खरा बनने लगता है। खरा बनने का अर्थ यह नहीं कि वह घर बार छोड़ दे, जंगल में चला जाए और भगवान के चरणों में लौ लगाकर बैठा रहे। खरा आदमी वह है जो अपनी बुराइयों को दूर करता है और नीति का जीवन बिताते हुए अपने समाज और देश के काम आता है। ऐसा मनुष्य सबको प्रेम करता है और सबके सुख दुख में काम आता है। याद रहे, जो मानव जाति की सेवा करता है उससे बड़ा धनी कोई नहीं हो सकता। अबू बिन आदम की कहानी शायद तुमने सुनी होगी। एक दिन रात को वह अपने कमरे में सो रहा था। अचानक उसकी आंख खुली। देखा कि सामने एक देवदूत बैठा कुछ लिख रहा है। आदम ने पूछा, आप क्या लिख रहे हैं? उसने जवाब दिया, मैं उन लोगों के नाम लिख रहा हूं जो भगवान को प्यारे हैं। आदम थोड़ी देर चुप रहा, फिर बोला, भैया, मेरा नाम उन लोगों में लिख लेना जो मानव की सेवा करते हैं। देवदूत चला गया और अगले दिन जब वह लौटा तो उसके हाथ में उन लोगों की सूची थी जिन्हें भगवान का आशीर्वाद मिला था। अबू बिन आदम का नाम सूची में सबसे ऊपर था। स्पष्ट है कि जो दूसरों की सेवा करता है वह भगवान की सेवा करता है। सेवा करने का अपना आनंद होता है। एक बार सेवा करने की आदत पड़ जाती है तो फिर छूटती नहीं। जो बिना किसी स्वार्थ के दूसरों की सेवा करते हैं उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। सूरज बिना बदले की इच्छा रखे सबको धूप और रोशनी देता है। चांद ठंडक पहुंचाता है। धरती अन्न देती है। पानी जीवन देता है। हवा प्राण देती है। इनकी बराबरी कौन कर सकता है? गांधी जी ने तो सेवा धर्म को अहिंसा और सत्य दोनों की बुनियाद माना। उन्होंने कहा, सेवा धर्म का पालन किए बिना मैं अहिंसा धर्म का पालन नहीं कर सकता और अहिंसा धर्म का पालन किए बिना मैं सत्य की खोज नहीं कर सकता। सेवा की बड़ी महिमा है। धन से तुम लोगों को अपनी ओर खींच सकते हो, लेकिन सारी दुनिया को तो सेवक ही जीत सकता है।